सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर से Pratibha Sharma. अभी से पूर्व पृथ्वी की उत्पत्ति यानी कि सौरमंडल की उत्पत्ति के संबंध में हमने विभिन्न जो संकल्पनाएं थीं उनके विषय में जाना, एक तारक द्वय तारक। We have been discussing about the origin of the earth, that is the absolute solar system we are talking about, and the various hypotheses that have been framed so as to explain the origin of the earth. आज हम जो इससे पूर्व में, आज से पूर्व हमने जेम्स जीन्स और हैरोल्ड जेफरे के द्वारा प्रस्तावित जो ज्वारीय परिकल्पना थी उसके विषय में जाना, उसे पर्याप्त मान्यता प्राप्त हुई, लेकिन उसमें कुछ कमियां थीं, उसे दूर करने के लिए जो रसल महोदय हैं, एच एन रसल महोदय, उन्होंने द्वैतारक एक संकल्पना का प्रतिपादन किया जिसमें उन्होंने पृथ्वी की उत्पत्ति को समझाने का प्रयास किया। In earlier uh, chapters we have been discussing about, in the earlier chapter we discussed about the tidal theory, tidal hypothesis framed by James Jeans and Harold Jeffrey, and there were a few setbacks. So as to eliminate those setbacks, those lacunas, as uh, suggested by James Jeans and Jeffrey, uh, this uh, Russell, H. N. Russell, who was basically uh, uh, an astronomer, American astronomer, who tried to explain about the origin of the earth. इसमें ये जो स्लाइड है प्रस्तुत आपके सामने, इसमें रसेल की द्वैतारक परिकल्पना के कुछ बिंदु, कुछ तथ्य लिखे हुए हैं। Two aspects of Jeans tidal hypothesis were found to be vague. दो तथ्य थे जो निराधार से उभर कर आए उनकी संकल्पना में, जेम्स जीन्स और हैरोल्ड जेफरे के परिकल्पना में। तो वो दो बिंदु थे, the present distance between the sun and the planets, first one, and the second one is increased angular momentum of the present planets. तो उसमें जो दो मूल कमियां थीं वो ये थी कि वर्तमान में जो सूर्य और ग्रहों के मध्य की जो दूरी है तो उसके विषय में कुछ प्रकाश नहीं डाला था उन्होंने, वो थोड़ा अस्पष्ट प्रतीत होता था उनकी संकल्पना में। और दूसरा था कि जो कोणीय संवेग जो आज के ग्रहों में देखने को मिलता है वो इनकी संकल्पना में, जीन्स और जेफरे की जो संकल्पना है उसमें कुछ ज़्यादा बताया गया था, दर्शाया गया था। In an effort to remove shortcomings of James Jeans tidal hypothesis, an American astronomer H N Russell propounded his binary star hypothesis in 1937। और ये जो दो कमियां, ये जो ग्रहों के बीच की दूरी और उनका जो कोणीय संवेग था, उसमें जो भिन्नता, उसमें जो अस्पष्टता या स्वीकार करने योग्य बिंदु नहीं थे, उसको दूर करने के लिहाज से जो अमरीकी खगोल शास्त्री एच एन रसल महोदय थे, उन्होंने द्वैतारक परिकल्पना के का प्रतिपादन किया और 1937 में किया। Russell opined that there were two stars near the primitive sun and approaching giant star led to the formation of solar system. तो रसल महोदय का विचार ये था, उनके, अ, उन्होंने ये अभिव्यक्ति दी कि जो मूल प्रारंभिक सूर्य था उसके अतिरिक्त दो तारे थे। एक तारा था जो कि सूर्य का निकटवर्ती, उसका कंपेनियन, उसका साथी तारा था, और एक उससे भी बहुत बड़ा विशाल तारा था जो कि जिसके, अ, सूर्य और इस कंपेनियन जो साथी तारे के पास से गुजरने के प्रतिफल में सौर मंडल की उत्पत्ति हुई। अब इस चित्र से हम स्पष्ट जान सकते हैं कि सूर्य की स्थिति दी हुई है और फिर उसके निकट एक साथी तारा, there is a companion star close to the sun and there is one more star that was huge and giant in size that tried to approach the companion star. अब इसमें एक और विशालकाय तारा है जो कि इस साथी सूर्य के साथी तारे के पास से गुजर रहा है और ये चित्र में स्पष्ट हो रहा है कि सूर्य का परिक्रमण करता हुआ ये जो साथी तारा है, इसके जो परिक्रमण की दिशा है वो आने वाले जो विशालकाय तारा है उसकी मूवमेंट की, उसकी गति की दिशा के एकदम विपरीत है। अब बात करते हैं theme of the binary star hypothesis. अब जो एच एन रसल महोदय के द्वारा जो सौर मंडल और सूर्य के जितने भी ग्रह उपग्रह हैं उनकी उत्पत्ति के संबंध में जो उन्होंने संकल्पना प्रस्तुत की, उसके मुख्य बिंदु क्या हैं, इनका अवलोकन करते हैं। Let's have a look over the main points of the this particular hypothesis. Our solar system was born from one of these stars, star pairs, where there were two stars, one near to the sun, that is the companion star, and another was an approaching star, a giant one. तो अब बात करते हैं इस संकल्पना में जो सौर मंडल की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी दो तारों को बताया गया है, जिसमें एक तारा तो सूर्य का साथी तारा है और दूसरा है विशालकाय तारा जो कि इस साथी तारे के समीप से गुजरता है।
Second point, direction of the revolution of approaching star was opposite to the companion star. इससे पूर्व के जो चित्र वाली स्लाइड में हमने देखा, उसमें स्पष्ट किया हुआ था कि जो साथी तारा था सूर्य के, उसका जो परिक्रमण पथ जिस दिशा में था उसके ठीक विपरीत बड़ा जो विशालकाय तारा इस साथी तारे के नज़दीक आ रहा था, उसका पथ इसके ठीक विपरीत था। It was believed that the distance between two stars might have been 48 lakhs to 64 lakhs kilometers, thus leaving no tidal effect on the sun. और जो इनकी संकल्पना में यह बताया गया, यह अभिव्यक्त किया गया कि वो जो दो तारे थे, साथी तारा और विशालकाय तारा, उनके मध्य की जो दूरी थी वो संभवतः 48 लाख से 64 लाख के मध्य थी। यही कारण था कि इन तारों का ज्वारीय प्रभाव, इनका गुरुत्वाकर्षण का प्रभाव सूर्य पर पड़ता हुआ रसल महोदय ने नहीं बताया। Third point, as the giant star approached the companion star, huge amount of matter ejected out of it under the massive tidal force. और जैसे ही ये विशालकाय तारा उस साथी, सूर्य के साथी तारे के पास आने लगा धीरे धीरे, तो उसमें से बहुत ज़्यादा विशाल जो पुंज था, कुछ पदार्थ था, वो इस जायंट तारे, इस विशालकाय तारे के गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से ज्वारीय रूप में बाहर की ओर निकलने लगा, जैसा कि हमने अभी पूर्व स्लाइड में देखा था। Maximum gravitational force was exerted upon the companion star as the approaching star reached closer. और जैसे जैसे ये विशालकाय तारा सूर्य के साथी तारे के निकट आने लगा, निकट आने के साथ साथ उसने अपने गुरुत्व का विशाल प्रभाव उस साथी तारे पर डाला, जिसके कारण से ये प्रभाव जो था ये और ज़्यादा विस्तृत होता चला गया, बहुत ही भीषण होता चला गया। The ejected matter of the companion star got detached and started revolving around the giant star, obviously in opposite to the companion star. अब ये हमने स्पष्ट किया था कि साथी तारा जिस पथ पर, जिस परिक्रमण पथ पर परिक्रमण कर रहा था, उसके विपरीत स्थिति थी इस विशालकाय तारे की। अब जो उस साथी तारे में से विशालकाय तारे के गुरुत्व के प्रभाव से जो पदार्थ ज्वारीय रूप में निकला था वो उससे अलग हो गया और उससे विलग होने के बाद वह सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करने लगा।
अब ये later planets were formed from the ejected material, और ये जो आ, साथी तारे से निकला हुआ पदार्थ जो था वो समय के साथ ठंडा हो गया और उसके ठंडे होने पर उसके कई टुकड़े हुए, उसका विभाजन हुआ और उसमें से जो वर्तमान के ग्रह हैं उनकी उत्पत्ति हुई। In the beginning these planets might have been close to each other. इनकी संकल्पना एच एन रसल महोदय की संकल्पना के अनुसार प्रारंभिक स्थिति में ये जब ज्वारीय पदार्थ से ग्रहों की उत्पत्ति हुई तो ये सारे के सारे ग्रह उनके हिसाब से संभवतः एक दूसरे के निकट थे। Due to the natural attraction of the planets, some matter might have been ejected from the planets to form satellites. और क्योंकि ये जो ग्रह, विभिन्न ग्रह जिनके ज्वारीय पदार्थ से उत्पत्ति हुई, ये नज़दीक थे, एक दूसरे के निकट थे और उनके गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से उनमें टकराहट हुई और उससे कुछ कुछ पदार्थ निकले अनेकों ग्रहों से और उन ग्रहों के विभिन्न उपग्रहों की इस निकले हुए पदार्थ से उत्पत्ति हुई। तो ये जो था, ये थे आधार रसल महोदय के द्वारा द्वैतारक जो परिकल्पना सौर मंडल की उत्पत्ति के संबंध में है, तो ये मुख्य बिंदु उनके थे। अब जब उन्होंने संकल्पना प्रस्तुत की तो इसमें कई सारी कमियाँ विभिन्न विद्वानों को नजर आई और उन्होंने ये कमियाँ आलोचना के रूप में बिंदुबद्ध की, जो जिसमें मूल जो आलोचना के बिंदु थे वो निम्न थे। When this binary star hypothesis was propounded by Russell, a few setbacks were left by him and they were uh, made the point of criticism which are as follows. अब ये जो आलोचना के बिंदु इसमें मुख्य हैं तीन, जिनका हम एक दृष्टि डालते हैं उन पर। Planet formation from the ejected material of companion star is expressed in hypothesis, while knowledge of the residue of the companion star is left unexplained. इस परिकल्पना में ये जो सौर मंडल के ग्रह, उपग्रह, इनकी उत्पत्ति के विषय में बताया कि जो साथी तारा था सूर्य का, उससे पदार्थ निकला, ग्रहों उपग्रहों की रचना हुई। लेकिन रसल महोदय ये बताना भूल गए कि वो जो बचा कुचा अवशिष्ट पा, जो अवशिष्ट भाग था उस साथी तारे का, उसके विषय में तो उन्होंने कोई प्रकाश ही नहीं डाला। फिर दूसरा आलोचना का बिंदु, hypothesis emphasizes on far off position of planets from primitive sun.
After the giant star disappeared, which force brought the planets under gravitational domain of the sun? अब जैसे रसल महोदय ने अपनी परिकल्पना में बताया कि जब उस साथी तारे से निकले हुए पदार्थ से विभिन्न ग्रहों की उत्पत्ति हुई तो इन ग्रहों की स्थिति उन्होंने मूल जो प्रारंभिक सूर्य था उससे पर्याप्त दूरी पर बताई। फिर बाद में उन्होंने ये बताया, उन्होंने ये बताया कि ये विभिन्न ग्रह जो बने थे साथी तारे से, वो सूर्य के नज़दीक आकर उसके गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव से सूर्य का परिक्रमण करने लगे। तो रसल महोदय ने ये नहीं बताया, उन्होंने ये तो स्पष्ट किया कि इन ग्रहों की दूरी जब ये ग्रह बने उस समय इनकी दूरी बहुत थी, बहुत अधिक थी सूर्य से। फिर ऐसा क्या बल था, ऐसे किस प्रभाव से ये सारे के सारे निर्मित ग्रह सूर्य के नज़दीक आए, उसके गुरुत्वाकर्षण का हिस्सा बने, इस चीज़ पर वे प्रकाश डालना भूल गए। ये एक आलोचना का बड़ा बिंदु है। Why only the planets fell under the gravitational domain of the sun and not the companion star? तो ऐसा क्या कारण था कि केवल साथी तारा जो जितने ग्रह की उद्भव हुआ ये सारे के सारे सूर्य के चारों तरफ परिक्रमण कर रहे थे, फिर ये जो साथी तारा था वो परिक्रमण करता हुआ क्यों नहीं बताया?